baby plazo बनाने के लिए मैंने 90 सेंटीमीटर कपड़ा लिया है और ये कपड़ा मेरे पास बचा हुआ था। इसको मैंने एक बार ऐसे फोल्ड कर लिया है। ऐसे फोल्ड करने के बाद मैं इसको एक और बार ऐसे फोल्ड कर दूँगी। ये मैंने 12 इंच तक ऐसे फोल्ड कर लिया है। अब इस बचे हुए कपड़े को यहाँ से कट कर देंगे। ये मैंने साइड से कपड़े को कट कर लिया है। इसकी बंद वाली साइड इस साइड है, खुली हुई साइड इस साइड है और ये हमारे पास चार लेयर हैं। अब हम सबसे पहले ऊपर की साइड में इलास्टिक डालने के लिए दो इंच पे एक निशान लगाएंगे। अब यहाँ से हम plazo की लंबाई के लिए निशान लगाएंगे। plazo की तैयार लंबाई चाहिए हमें 18 इंच और इसमें हम एक इंच नीचे फोल्डिंग के लिए लेंगे, तो 19 इंच पे हम निशान लगा देंगे। यहाँ पे हम कमर के लिए निशान लगाएंगे तो हमारी बच्ची की कमर का नाप है 24 इंच, उसका चौथाई भाग हुआ 6 इंच। इसमें हम डेढ़ इंच की लूजिंग रखेंगे तो हम साढ़े सात इंच पर निशान लगा देंगे। अब यहाँ से नीचे की साइड में आसन के लिए निशान लगाएंगे। आसन रखेंगे हम 9 इंच का और आधा इंच नीचे सिलाई के लिए रखेंगे, तो साढ़े नौ इंच पे हम निशान लगा देंगे। इस निशान को ऐसे सीधा कर देंगे। अब इस जगह पे डेढ़ इंच आगे की साइड में हम बढ़ा देंगे। अब यहाँ से इसकी गोलाई कर देंगे। यहाँ पे हम मोहरी के लिए निशान लगाएंगे तो हम plazo की तैयार मोहरी रखेंगे 8 इंच की और इसमें आधा इंच सिलाई के लिए लेंगे, तो साढ़े आठ इंच पे हम निशान लगा देंगे। अब इस निशान को इस निशान से मिला देंगे ऐसे करके, और यहाँ से हम थोड़ी सी गोलाई देंगे। अब यहाँ से इसकी यहाँ से इसकी कटिंग कर देंगे। मैंने इसकी कटिंग कर दी है। अब इसको मैं ऐसे खोल के यहाँ से कट कर दूंगी।
अब हम इसकी सिलाई शुरू करते हैं। इस एक पर्दे को हम सीधी साइड से रखेंगे, इसके ऊपर दूसरे पर्दे को ऐसे उल्टी साइड से रख लेंगे और ऐसे सिलाई लगा के हम आसन जोड़ देंगे, दोनों साइड के आसन जोड़ देंगे। मैंने दोनों साइड के आसन जोड़ दिए हैं। अब हम नीचे की साइड से इसको ऐसे उल्टी साइड में फोल्ड करेंगे, डबल फोल्ड, और सिलाई लगा देंगे। ऐसे ही दोनों पैर की मोहरी को तैयार कर लेंगे। मैंने मोहरी पे सिलाई लगा दी है। अब हम इसको ऐसे कर लेंगे और ऐसे सिलाई लगा के इसको तैयार कर देंगे। मैंने यहाँ पे सिलाई लगा दी है। अब हम ऊपर की साइड में इलास्टिक डालने के लिए फोल्ड करेंगे। तो पहले हम आधा इंच फोल्ड करेंगे, उसके बाद हम डेढ़ इंच और फोल्ड करेंगे और सिलाई लगा देंगे। इसको हमें उल्टी साइड में फोल्ड करना है। थोड़ी सी जगह हमने इलास्टिक डालने के लिए छोड़ दी है। इलास्टिक डालने के बाद हम यहाँ पे सिलाई लगा देंगे। अब हम इसमें इलास्टिक डालेंगे। इलास्टिक हमें बच्चे की कमर के नाप से दो या तीन इंच कम लेनी है। मैंने 21 इंच लंबी इलास्टिक ली है। इसको पिन की हेल्प से इसमें मैं डाल दूँगी। मैंने इसमें इलास्टिक डाल दी है। अब मैं इस इलास्टिक को ऐसे पकड़ के यहाँ पे ऐसे दो तीन बार सिलाई लगा दूँगी। अब हम इस खुली हुई जगह को भी सिल देंगे। अब हम इसको एक दो बार ऐसे खींच लेंगे जिससे कि कपड़ा इलास्टिक पे बराबर हो जाए और इसके बीच में एक सिलाई लगा देंगे। सिलाई हमें इलास्टिक को खींचते हुए लगानी है। हमारा baby plazo बनके तैयार है। वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक करें और मेरे चैनल को SUBSCRIBE करें।